Hi friends, welcome to Nayana's recipes. Nayana here. आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन बटन दबाना ना भूलें। मैं आज आपको semolina mango eggless cake दिखाने वाली हूँ। आम और सूजी ये कॉम्बिनेशन बहुत टेस्टी होता है। इसका केक बहुत ही टेस्टी बनता है। कुछ बर्थडे है, एनिवर्सरी है तो आप इसे बना सकते हैं। इसे डेकोरेशन की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है ये टेस्टी केक। तो देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। आपको यहाँ एक कप फाइन सूजी लेनी है। मेरे पास फाइन सूजी नहीं थी तो मैंने नॉर्मल सूजी को मिक्सी में पीसा है। आपको एक कप सूजी लेनी है। आधा कप मैंगो प्यूरी, इसमें बिल्कुल पानी नहीं है। एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, मैंने यहाँ कस्टर्ड पाउडर लिया है। Three fourth cup sugar, two tablespoon ghee लिया है मैंने। आप ऑयल भी ले सकते हैं, कोई भी रिफाइंड ऑयल। एक tablespoon cardamom powder, one teaspoon baking powder and baking soda. यहाँ मैंने थ्री फोर्थ कप मिल्क लिया है। थोड़ा मिल्क पहले यूज़ करेंगे, बाद में थोड़ा मिल्क यूज़ करेंगे। ये मैंने टूटी फ्रूटी ली है और हाफ कप दही, नॉर्मल दही लिया है, ज़्यादा खट्टा नहीं, ज़्यादा मीठा नहीं। पहले हम शुगर को छानेंगे क्योंकि यहाँ शुगर में थोड़े गड्ढे हैं तो शुगर को छान के लेंगे। फ्रेंड्स, ये केक बहुत ही टेस्टी बनता है। मैं आपको यहाँ अच्छे अच्छे टिप्स भी दूंगी। आप इसी मेजरमेंट से करेंगे तो आपका केक एकदम परफेक्ट बनेगा। अभी दही को हमें विस्क करना है। दही में शुगर डालेंगे और अच्छी तरह विस्क करेंगे। ये विस्कर से आपको विस्क करना है। और आपके पास कार्डामम पाउडर नहीं है तो आप vanilla essence, nutmeg powder use कर सकते हैं। और ये मैं घी डाल रही हूँ। आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी रिफाइंड ऑयल लीजिए। इसे अच्छी तरह विस्क करना है और दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए।
और दही ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, पतला भी नहीं, नॉर्मल दही रहना चाहिए। सब चीज़ें रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। ये मैंने सूजी रखी है, सूजी को भी छान के लीजिए। अभी हम हमारा बैटर सूजी में डालेंगे। दूध डालेंगे, अच्छी तरह मिलाएंगे, कोई लम्स नहीं होने चाहिए। अच्छी तरह विस्क कीजिए। मैंगो प्यूरी डालेंगे। कस्टर्ड पाउडर डालेंगे। आप इसमें मैदा डाल सकते हैं या कॉर्नफ्लावर डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने कस्टर्ड पाउडर यूज़ किया है। इससे केक अच्छी तरह बाइंड होगा। अच्छी तरह विस्क करना है। अभी इसे हम ढक के रखेंगे, 10-15 मिनट के लिए ढक के रखेंगे। मैंने यहाँ कढ़ाई प्रीहीट करने के लिए रखी है। कढ़ाई में एक प्लेन जाली डाल के प्रीहीट करने को रखी है। मोल्ड को ग्रीसिंग करेंगे, मोल्ड को ऑयल लगाएंगे। आटा स्प्रिंकल करेंगे। अभी कार्डामम पाउडर डालेंगे। आपके पास कार्डामम पाउडर नहीं है तो नटमेग पाउडर डालिए, वैनिला एसेंस डाल दीजिए। अच्छी तरह मिक्स करना है। इससे केक को अच्छा फ्लेवर आता है। अभी हम दूध डालेंगे क्योंकि कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी है, इसके लिए मैं थोड़ा दूध डाल रही हूँ। देखिए फ्रेंड, बैटर थोड़ा पतला होना चाहिए, ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए।
अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि लम्स ना रहे। अभी मैं बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। देखिए, मिक्सचर थोड़ा फूल रहा है। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अभी ये बैटर हम मोल्ड में पोर करेंगे। ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए। ये मिक्सचर ना ज़्यादा गाढ़ा हो, ना ज़्यादा पतला। मैं टूटी फ्रूटी डाल रही हूँ। आपके पास ड्राई फ्रूट्स हो, वो भी डाल सकते हैं। और मैं थोड़ा पिस्ता भी डालूँगी। इस केक को कोई डेकोरेशन की ज़रूरत नहीं है। इसका रंग देखिए कितना येलो है और इसके ऊपर ये रेड टूटी फ्रूटी बहुत अच्छा दिखता है ये केक और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। आप ज़रूर बनाइए। कैसा बना है कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अभी हम प्री हीट किए कढ़ाई में रखेंगे। इसे ढक के रखना है। थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव मिनट्स तक रखना है हमें। और बीच-बीच में चेक करना है कि कहीं ये कच्चा तो नहीं है। इसके लिए हम छुरी, टूथपिक कुछ भी बीच में डालना है और चेक करेंगे। फ्रेंड्स, थोड़ा पकना चाहिए। देखिए, केक तैयार हो गया है, बाजू से छूट गया है। देखिए, छुरी भी अच्छी तरह निकल आई है, छुरी को कुछ भी चिपका नहीं है। केक को अनमोल्ड करेंगे, ये झट से अनमोल्ड हो जाता है। बहुत टेस्टी बनता है ये केक, आप ज़रूर बनाइए। कैसा बना है कमेंट्स में ज़रूर बताइए। इसमें एक थाली रख के हम अनमोल्ड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना झट से अनमोल्ड हो गया। और मैं आपको प्रेस करके दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट बना है। आपका बर्थडे है, एनिवर्सरी है तो ज़रूर इसे बनाइए। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए, इजीली कट भी होता है। कैसा जाली वाला बना है ये केक। मेरा वीडियो शेयर कीजिए। Thank you for watching.